हलो दोस्तों ये हैं आज का व्लॉग होने वाले हैं जिवारा विसर्जन तो चलिए व्लॉग स्टार्ट करते हैं ये हैं मेरे गाउं का छोटा सा सितला का मंदीर और ये देख सकते हो कि ये हैं सितला का मंदीर का दर्वाजा यहां पर आ रहे हैं सेवा बाजा फिर यहां पर देख सकते हो दोस्तों कि जिवारा विसर्जन होने के लिए सितले से सभी जिवारे एक जगई कठा होकर विसर्जन होने के लिए प्रस्थान कर रहे हैं जा रहे हैं विसर्जन होने के तो सबसे पहले सितला मंदिर का जिवारा निकलता है उसके बाद जिन घरों में जिवारा बोया जाता है, वो घरों का जिवारा एक जगई कथा होकर यहां से निकलते हैं, दोस्तों, तो यहां देख सकते हो कि हमारे गाउं में 10 घर जिवारा भोया Dani थे, तो एक-एक करके विसरजन करने के लिए ये देखो सेवा बाजा के साथ जिवारा माता को विसरजन करने के लिए ले जाया जा रहा है तो आप लोग देख सकते हो इसी प्रकार से गाउं में एक जगाई कठा होकर गाउं में तिवार मनाया जाते हैं तो इसी प्रकार से गाउं का जिवारा भी सर्जन होता है दोस्तों सामने सामने चलते हैं सेवा बाजा फिर जिवारा माता चलती है यहाँ पर जिवारा बोह कर ले गया जाता है यह देख सकते हो दोस्तों यह देखो जिवारा माता कितना प्यारा दिख रहा है यह देख सकते हो दोस्तों जिवारा माते को बहुत ही सुन्दर लग दे बहुत ही यहाँ पर न दोस्तों चितला मंदे से लेकर तलाव तक लाइन लगे थे जिवारा माता की तो आप लोग आगे भी कंटियूरी रहें वीडियो को जरूर देखिए तो चलिए मैं आप लोग को दिखाती हूँ जिवारा विसरजन तो यह देख सकते हो दोस्तों सभी जिवारे तलाब आ चुके हैं फिर यहाँ पर जिवारे को विसरजन किया जा रहा है यह देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत ही जादा भीड है यह है हमारे गाउं का सबसे बड़ा तलाब यहाँ पर ही होता है जिवारा विसरजन, दुरगा विसरजन और फिर जिवारावी सर्जन करने के बाद सभी लोग यहां से चले जाते हैं और घर आ जाते हैं तो यह है हमारे मोहले के जिवारावी सर्जन तो यह देख सकते हो दोस्तों आप लोगों को गाउं का जिवारा वी सर्जन कैसा लगा कमेंट पर जबूर बताएं वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है हो तो सब्सक्राइब